himachal pradesh के धर्मशाला में विधानसभा परिसर में खालिस्तान के झंडे लगाने पर विपक्षी दल कांग्रेस ने सरकार पर निशाना साधा है और इसे सुरक्षा में बड़ी चूक करार दिया है। साथ ही प्रदेश सरकार को इस मामले को गंभीरता से लेने और केंद्र सरकार के समक्ष इस मामले को उठाने की मांग की है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने कहा कि धर्मशाला विधानसभा में परिसर में खालिस्तान के झंडे लगाए जाते हैं और इस दौरान पुलिस के कर्मचारी वहां पर मौजूद नहीं थे। विधानसभा कोई छोटा स्थान नहीं है, ऐसे में वहां पर सुरक्षा व्यवस्था होनी चाहिए और कैमरे क्यों नहीं लगाए गए थे।
सुरक्षा की तरफ से तो है ही है, पर सरकार की तरफ से भी बहुत बड़ी चूक है। ये मसला कोई पहली बार नहीं, पहले भी इन्होंने एक थ्रेट दिया था और कहा था हम रिज मैदान पर आकर खालिस्तान के झंडे लगाएंगे। ये बार बार खालिस्तान की बात कर रहे हैं और हमारी सरकार इस विषय पर गंभीर नहीं है। इस बात को एक साल हो गया है और एक साल के बाद आज आप देखेंगे, पिछले कल इन्होंने धर्मशाला में विधानसभा में भी जाकर अपने झंडे गाड़े। और क्या मैं सरकार से ये पूछना चाहती हूँ कि आपके वहाँ पर पुलिस कर्मचारी क्यों नहीं थे तैनात? क्या विधानसभा एक कोई छोटी इंस्टीट्यूशन है जो आप उसको नज़रअंदाज कर सकते हैं? वहाँ पर सिक्योरिटी होनी चाहिए थे, वहाँ पर कैमराज लगे होने चाहिए थे, वहाँ पर होमगार्ड तैनात होनी चाहिए थी। वो क्यों? Not only at night, not only at day time, even at night it is very important to protect these big institutions. इतनी बड़ी वारदात हो गई, ये केवल himachal pradesh के लिए ही थ्रेट नहीं, ये पूरे हिंदुस्तान के लिए मैं समझती हूँ एक चेतावनी का विषय है, एक गंभीर विषय है जिसको हमें गंभीरतापूर्वक लेना चाहिए। यूनियन गवर्नमेंट को भी हमें इसके बारे में अप्राइज करना चाहिए कि ऐसा ऐसा हो रहा है, ऐसे ऐसे थ्रेट इनके बारे इनसे दिए जा रहे हैं और इसको लाइटली ना लें। अभी आपने देखा पुलिस की कितनी बड़ी कमी रही है और कितना इनका लैप्स रहा है, और एडमिट करना चाहिए गवर्नमेंट को कि हमारी तरफ से गलती हुई, पुलिस वहां पर नहीं थी, तब इनकी हिम्मत हुई कि ये विधानसभा के गेट पर जाकर झंडे लगाए। ये बहुत बुरी बात है। मेरे को लगता है कि पुलिस बहुत ढीला काम कर रही है और इनको अपनी नौकरी जो ये काम कर रहे हैं उसके बारे में ज्यादा सचेत नहीं है, सचेत नहीं है। ये देने की बात नहीं है। Even at night they should be on their duty, on their toes, doing the work for and guarding himachal pradesh.